हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। तो इस वीडियो में फिर से हम देखने वाले हैं जो पीएससी का एग्ज़ाम हुआ था, छत्तीसगढ़ पीएससी का metallurgy का जो एग्ज़ाम हुआ था, ठीक है, उसका क्वेश्चन पेपर हम डिस्कस कर रहे हैं। ये क्वेश्चंस आपको इसलिए करा रहा हूँ क्योंकि इसी तरीके का ही क्वेश्चंस आपका सेल में आता है, ठीक है, मतलब पूरा रिलेट हो रहा है, तो इसलिए मैं आपको करवा रहा हूँ कि इसी तरीके का ही क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा सेल ओसीटी के एग्ज़ाम में भी, है ना। और मैंने लाइव क्लासेस स्टार्ट कर दिया है, लगभग एक हफ्ते हो गया लाइव क्लासेस को, ठीक है, चार या पाँच दिन, पाँच दिन मैंने लाइव क्लास ले लिया है। तो आप लोग भी आओ, जल्दी ज्वाइन करो, ठीक है। प्राइस तो मैंने बहुत ही कम कर दिए है, आइए सब लोग ज्वाइन करिए और पढ़िए पूरा। ऑलरेडी इतने सारे कंटेंट भरे पड़े हैं, दो सौ चौवन वीडियो ऑलरेडी अवेलेबल है सभी सब्जेक्ट के, ठीक है। लाइव क्लास भी अटेंड करिए। देखो, अगर आप एक बार ले लेते हो, परचेस कर लेते हो ना, तो आपके मन में क्या आ जाएगा कि अब तो पढ़ना है, है ना, हमने ले लिया है तो हमको कुछ ना कुछ उसका यूटिलाइज करना है, ये आपके माइंड में आएगा। उससे आपकी तैयारी को क्या मिलेगा, फ़ायदा मिलेगा, है ना। जैसे लाइव क्लास आप जब करोगे रोज़ एक घंटे, तो उस लाइव क्लास का इफेक्ट क्या रहेगा, चौबीस घंटे तक रहेगा, पूरे दिन भर उसका इफेक्ट रहेगा, क्योंकि एक फिक्स हो जाएगा ना, कम से कम मुझे एक घंटे तो पढ़ना ही है। तो जब आप एक घंटे पढ़ोगे, आपका माइंड कहाँ जाएगा, पढ़ाई पे जाएगा, है ना। फिर उससे रिलेटेड और आप चीज़ें पढ़ते जाओगे, तो इससे ऐसे क्या बनेगा, हैबिट बनेगा पढ़ने का। अभी जो आपका माइंड इधर उधर भटक रहा है उसको एक डायरेक्शन मिलेगा, है ना। जैसे जैसे कोई खाना आपको बना के दे देगा तो आप खा लोगे ना, लेकिन अगर आपको बोला जाए कि खाना पहले बनाओ फिर खाओ, तो वो फिर आलसीपन आ जाता है कि पहले बनाना है फिर खाना है ये। लेकिन वैसे ही क्या बोल रहा हूँ आपको मैं कि जैसे आपके पास अगर कंटेंट रहेगा, वीडियोस रहेगा, लाइव क्लासेस होंगी, तो कम से कम आप रोज़ तो कुछ ना कुछ देखोगे, कुछ ना कुछ पढ़ोगे, ठीक है। तो इससे ये फ़ायदा होगा, हैबिट आपका बनते जाएगा, और यही हैबिट जो है धीरे धीरे आपका आदत में बदलेगा पढ़ाई का, है ना। जो आपका माइंड डिस्ट्रैक्ट हो रहा है वो वो डिस्ट्रैक्ट होना बंद होगा और पढ़ाई की तरफ लगेगा, ठीक है। तो आओ और जल्दी ज्वाइन करो आप लोग। चलिए क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करते हैं एक एक करके। पहला क्वेश्चन यहाँ पे हम लेते हैं, smelting. Smelting is carried out, smelting process किसमें किया जाता है? ब्लास्ट फर्नेस में, मफल फर्नेस में, ओपन हार्थ फर्नेस में, इलेक्ट्रिक फर्नेस में, या इनमें से किसी में भी नहीं? बहुत ही सिंपल आंसर है, हर कोई दे सकता है इसको, ठीक है। क्या होगा, ब्लास्ट फर्नेस। स्मेल्टिंग किसमें किया जाता है? ब्लास्ट फर्नेस में किया जाता है, ठीक है। अभी जो स्मेल्टिंग होता है ना, वो दो तरीके का होता है, इसमें एक होता है रिडक्शन स्मेल्टिंग और एक होता है मैट स्मेल्टिंग, ठीक है। तो जो रिडक्शन स्मेल्टिंग जो होता है, रिडक्शन स्मेल्टिंग वो किसमें कैरी आउट किया जाता है? रिडक्शन रिडक्शन स्मेल्टिंग आपका किया जाता है ब्लास्ट फर्नेस में, याद रखना। किसमें किया जाता है? ब्लास्ट फर्नेस में। और रिडक्शन स्मेल्टिंग किसका करते हैं? ऑक्साइड ओर का करते हैं, ये भी याद रखना। किसका करेंगे? ऑक्साइड ओर का करेंगे। और कार्बोथर्मिक रिडक्शन के थ्रू हम लोग ब्लास्ट फर्नेस में ऑक्साइड ओर से मेटल का एक्सट्रैक्शन करेंगे। क्या करेंगे? इसको बोलते हैं रिडक्शन स्मेल्टिंग, ठीक है। ऐसी एक और स्मेल्टिंग आता है, वो क्या होता है? मैट स्मेल्टिंग होता है एक। क्या होता है? मैट स्मेल्टिंग, ठीक है। मैट स्मेल्टिंग किसके लिए यूज होता है? सल्फाइड ओर के लिए यूज होता है मैट स्मेल्टिंग। किस ओर के लिए? सल्फाइड ओर। जैसे एग्जांपल के लिए आपका कॉपर, कॉपर का प्रोडक्शन मैट स्मेल्टिंग के थ्रू करते हैं, क्योंकि कॉपर का ओर जो होता है वो क्या होता है? सल्फाइड नेचर का होता है, ठीक है। तो मैट स्मेल्टिंग किया किसमें जाता है, कौन से फर्नेस में किया जाता है मैट स्मेल्टिंग? तो मैट स्मेल्टिंग करते हैं रिवर्बरेटरी फर्नेस में, ठीक है। रिवर्बरेटरी स्पेलिंग है, रिवर्बरेटरी फर्नेस में हम करते हैं मैट स्मेल्टिंग। मैट है क्या एक्चुअली में? ब्लास्ट फर्नेस से तो हमको जैसे पिग आयरन मिल जाता है, डायरेक्टली मेटल मिल जाता है, जिसको बाद में रिफाइनिंग करना पड़ता है। मैट स्मेल्टिंग में जैसे बोला जा रहा है, तो मैट है क्या? तो मैट एक्चुअली में क्या होता है? ये मिक्सचर होता है किसका? Mixture of metallic sulphide, metal sulphide का मिक्सचर होता है, मिक्सचर ऑफ मेटालिक सल्फाइड, ठीक है, इसको बोलते हैं मैट। जैसे एग्जांपल के लिए जब हम कॉपर का एक्सट्रैक्शन करते हैं, कॉपर का जब हम एक्सट्रैक्शन करते हैं तो हमको रिवर्बरेटरी फर्नेस में करते हैं इसका मैट स्मेल्टिंग, तो हमको क्या प्रोडक्ट मिलता है? मैट मिलता है, जिसमें रहता है कॉपर सल्फाइड और आयरन सल्फाइड, इसके मिक्सचर को ही बोला जाता है मैट। फिर इसी को बाद में कन्वर्टिंग करते हैं, फिर रिफाइनिंग करते हैं, तब जाके हमको प्योर मेटल मिलता है, ठीक है। ये दोनों याद रखना, क्वेश्चंस बनते हैं इससे कि रिडक्शन स्मेल्टिंग किसमें किया जाता है, मैट स्मेल्टिंग किसमें किया जाता है, ये सब। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब। The beginning of transition from austenite to ferrite on iron equilibrium diagram is represented by. इसमें बोला जा रहा है कि ऑस्टेनाइट से फेराइट का जो ट्रांजिशन होता है, ठीक है, उसको कौन सा लाइन जो है वो रिप्रेजेंट करता है? Line A one, A C M line, A three line, A zero line या नन ऑफ द अबव, कौन सा करता है पता है कि आपको? तो चलिए आपको मैं सीधा आयरन कार्बन डायग्राम छोटा सा बनाता हूँ, फिर आपको बताता हूँ। यहाँ पे बना रहा हूँ।
इस तरीके से रहता है आयरन कार्बन डायग्राम में, ये नीचे वाला पोर्शन है, तो इसी में हमको काम है और आगे बढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये नीचे वाला पोर्शन है, यहाँ तक क्या रहता है, फेराइट रहता है। ये जो टेम्परेचर होता है वो 723 रहता है, ये वाला टेम्परेचर होता है वो 910 डिग्री सेल्सियस का रहता है। केवल नीचे पोर्शन को बना रहा हूँ क्योंकि उसी से काम है। और ये वाला जो है उसको बोलते हैं यूटेक्टॉइड पॉइंट। ये कौन सा पॉइंट है, यूटेक्टॉइड पॉइंट। यहाँ पे 0.8% कार्बन होता है, 0.8% कार्बन जहाँ पे होता है उसको क्या बोलते हैं, यूटेक्टॉइड पॉइंट बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे 100% पारलाइट आपको मिलता है। तो इसके इस वाले तरफ को हम क्या बोलते हैं, ए वन लाइन बोलते हैं। यहाँ से लेकर के यहाँ तक है ना, ये वाला जो लाइन है, ये वाला जो है उसको ए वन बोला जाता है, इधर वाले को ए टू लाइन बोलते हैं, ठीक है, है ना। अब ये जो लाइन है, ये वाली जो लाइन है, इसी की बात किया जा रहा है, क्योंकि इधर आपका पूरा क्या है, ऑस्टेनाइट है, इधर आपका क्या है, फेराइट है, ठीक है। इधर आपका क्या है, आपका फेराइट और ऑस्टेनाइट का मिक्सचर है। तो इसी को पूछ रहा है कि transition, beginning of transition from austenite to ferrite, तो इसी लाइन में ही हो रहा है। इसके ऊपर आपका ऑस्टेनाइट है, इसके नीचे आपका फेराइट मिल रहा है आपको, तो इसी लाइन के बारे में बात किया जा रहा है। इस लाइन का क्या नाम है, इस लाइन को बोलते हैं ए थ्री लाइन। क्या नाम है इसका, ए थ्री लाइन। और ये जो लाइन है इसको क्या बोला जाता है, ये आपका ए सी एम लाइन है। इसके नीचे आपका सीमेंटाइट बनता है, इसलिए इसका नाम क्या है, ए सी एम लाइन है। इसके नीचे आपको गामा प्लस सीमेंटाइट मिलता है, सी एम मतलब सीमेंटाइट। तो इस लाइन को ए सी, ए सी एम लाइन, इसको ए थ्री लाइन बोला जाता है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे, ए थ्री है ना, ए थ्री लाइन इसका क्या होगा, आंसर होगा, ठीक है, है ना। चलिए, तो आपको देखो आयरन कार्बन डायग्राम कई बार हमको क्या लगता है कि हमको तो आता है, लेकिन ये सारी कई बार क्या है, छोटे छोटे चीज़ें हमको याद नहीं रहती है, और वहीं से जब क्वेश्चन पूछ दिया जाता है तब हम लोग अटक जाते हैं, है ना। तो इसलिए कंप्लीट पढ़ना है पूरा जो भी आप पढ़ रहे हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Froth flotation process for concentration of ore is an illustration of the practical application of. यहाँ पे देखो क्या पूछ रहा है कि जो फ्रोथ फ्लोटेशन प्रोसेस होता है, है ना, उसमें से इन सब में किसका यूज किया जाता है, ठीक है, मतलब प्रैक्टिकल एप्लीकेशन किसका एप्लीकेशन होता है, एब्जॉर्प्शन का, है ना, फिर उसके बाद ऑप्शन है एड्जॉर्प्शन का, सेडिमेंटेशन का, कोगुलेशन या नन ऑफ द अबोव। अब देखो फ्रोथ फ्लोटेशन प्रोसेस में क्या होता है। फ्रोथ फ्लोटेशन प्रोसेस में जनरली हम सल्फाइड ओर का क्या करते हैं, फ्रोथ फ्लोटेशन प्रोसेस के थ्रू गैंग को अलग करते हैं। उसमें क्या भेजते हैं हम लोग, झाग बनाते हैं।
सिंपल क्या होता है, इसमें हम लोग क्या करते हैं, पहले वाटर लेते हैं, वाटर में पाइन ऑयल डालते हैं। Pine oil as a frother का काम करता है, इसको भी याद रखना, पूछा जाता है। पाइन ऑयल को एज ए फ्रोथर के रूप में हम लोग डालते हैं तो इससे क्या बनता है, झाग बनता है, फ्रोथ बनता है। फिर हम लोग इसमें डालते हैं सल्फाइड ओर को, सल्फाइड ओर को ग्राइंड करके डालते हैं, ठीक है, बड़े बड़े नहीं होता है, बहुत ग्राइंड होता है। अब इसके बाद हम क्या डालते हैं, इसमें कलेक्टर डालते हैं। क्या डालते हैं, कलेक्टर। कलेक्टर क्या करता है ना, जो ओर होता है, जो ओर का जो कॉन्सेंट्रेट जो होता है, गैंग को नहीं, जो कॉन्सेंट्रेट होता है जिसमें मेटालिक पार्ट होता है, जैसे ये मेटालिक पार्ट है, ठीक है, कॉन्सेंट्रेट है, तो ये कलेक्टर इसमें जाके एड्सॉर्ब हो जाता है, इसके सरफेस में जाके क्या हो जाएगा, एड्सॉर्ब हो जाएगा। कलेक्टर के रूप में क्या यूज करते हैं, सोडियम ज़ैंथेट। सोडियम ज़ैंथेट, ये भी याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। सोडियम ज़ैंथेट भी कई बार पूछा जाता है, इसे कलेक्टर हम यूज करते हैं। तो ये सरफेस में जाके एड्सॉर्ब हो जाता है और इसके सरफेस को क्या बना देता है, हाइड्रोफोबिक बना देता है। हाइड्रोफोबिक, फोबिक मतलब क्या होता है, डरना, और हाइड्रो मतलब क्या होता है, वाटर, तो ये वाटर से दूर भागता है, ठीक है। जैसे देखोगे एग्जाम्पल के लिए, जो साबुन का अगर टुकड़ा गिर जाए या झाग गिर जाए नीचे, तो वो उसके आसपास से पानी पूरा दूर हट जाता है, तो वो क्या है, हाइड्रोफोबिक। तो ये हाइड्रोफोबिक बना देता है। इसकी वजह से ये क्या होता है, झाग इसके साथ चिपक जाते हैं, झाग की तरफ अट्रैक्ट होता है, क्योंकि झाग में क्या होता है, फ्रोथ में क्या होता है, एयर होता है ना, तो जो एयर की तरफ अट्रैक्ट होता है, इसके कारण ये झाग के साथ ऊपर आ जाता है, और जो गैंग होता है वो नीचे बैठ जाता है, क्योंकि वो हाइड्रोफोबिक नहीं बन पाता है, ठीक है। तो ये होता है फ्रोथ फ्लोटेशन में। तो यहाँ पे कौन सा चीज का एप्लीकेशन कर रहे हैं हम लोग, सिंपल सी बात है, क्या हो रहा है यहाँ पे, एड्जॉर्प्शन हो रहा है। जो आप कलेक्टर डालते हैं वो सरफेस में एड्जॉर्ब होता है। एड्जॉर्ब का मतलब क्या होता है, जो केवल सरफेस में ही रहता है, अंदर तक नहीं घुस पाता है, उसको बोलते हैं एड्जॉर्प्शन। लेकिन अगर पूरे अंदर तक चला गया तो वो क्या होता है, एब्जॉर्प्शन। जैसे एग्जाम्पल के लिए चना को आप पानी में डालते तो वो भीग जाता है ना, पूरा अंदर तक फूल जाता है, वो किसका एग्जाम्पल हुआ, एब्जॉ सॉरी हाँ, वो हुआ एग्जाम्पल एब्जॉर्प्शन का एग्जाम्पल हुआ। एड्जॉर्प्शन मतलब जो केवल सरफेस तक ही रहे उसको बोलते हैं एड्जॉर्प्शन, ठीक है। तो ये आपका फ्रोथ फ्लोटेशन में इस प्रिंसिपल का यूज किया जाता है। चलिए ये वाला क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद दो। Carbon content in steel, steel में कितना कार्बन कंटेंट होता है, above two percent, up to two percent, below point eight, above six point three. आप लोग बताओ इसका आंसर, एकदम आसान है, ठीक है, आप लोग के ऊपर छोड़ दिया इसको मैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो।
Common commonest method of extraction of metal from oxide ore involves. तो ऑक्साइड ओर का एक्सट्रैक्शन हम कैसे करते हैं ज़्यादातर? बहुत सारे मेथड है, लेकिन ज़्यादातर किस कौन से मेथड का यूज़ करते हैं? Reduction with carbon, reduction with aluminium, reduction with hydrogen, electrolytic method या नन ऑफ द एबोव। बहुत ही आसान आंसर है। किसका यूज़ ज़्यादा करते हैं हम लोग ऑक्साइड ओर से मेटल का प्रोडक्शन के लिए? इनमें से सिंपल सी बात है, reduction with carbon, carbothermic reduction का यूज़ सबसे ज़्यादा हम लोग करते हैं, ठीक है, है ना। एल्यूमिनियम वगैरह का यूज़ कम होता है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मेटलोथर्मिक रिडक्शन बोलते हैं, ठीक है। तो मेटलोथर्मिक रिडक्शन का यूज़ होता है बट कम होता है, <clears throat> ठीक है। हाइड्रोजन से भी रिडक्शन बहुत कम होता है, लेकिन ये फ्यूचर टेक्नोलॉजी है, ठीक है। हाइड्रोजन का यूज़ बढ़ने लग गया है क्योंकि कार्बन से क्या होता है, पॉल्यूशन होता है, तो ग्रीन टेक्नोलॉजी की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, तो वहाँ पे आजकल ना हाइड्रोजन का यूज़ अब बढ़ने जाएगा। फ्यूचर में देखना अब कार्बन की जगह हाइड्रोजन का यूज़ करके मेटल का एक्सट्रैक्शन किया जाएगा, ठीक है। तो कई कई कंट्री में ये चालू भी हो चुका है, इंडिया में अभी आया नहीं है वैसे। चलिए नेक्स्ट देखो, the process involving the heating of steel above the upper critical temperature and then cooling it in the furnace is known as। मतलब बोल रहा है जब हम स्टील को हीट करते हैं किसमें, फर्नेस में, है ना, है ना, कब तक हीट करते हैं, above the upper critical temperature. जो अपर क्रिटिकल टेम्परेचर मतलब उसी को बोल रहा है जो हम लोग लाइन पढ़े थे ना, ए थ्री लाइन और ए सी एम लाइन, उसके ऊपर को बोलते हैं अपर क्रिटिकल टेम्परेचर, ठीक है, उसी को अपर क्रिटिकल टेम्परेचर बोलते हैं। उसके ऊपर हम हीट करते हैं, फिर इसको कूल करते हैं किसमें, फर्नेस के अंदर। तो इसको क्या बोला जाता है, एनलिंग, नॉर्मलाइजिंग, टेम्परिंग, हार्डनिंग। बहुत आसान है, है ना। सीधा यहाँ पे बोल रहा है कूलिंग इन द फर्नेस, तो फर्नेस में कूलिंग करते हैं, तो फर्नेस कूलिंग किसमें होता है, एनलिंग में होता है। आंसर क्या होगा, एनलिंग होगा, ठीक है। तो इस तरह से कई बार क्वेश्चन को भी समझना होता है, क्वेश्चन भी इतना सारा लंबा चौड़ा लिख देता है, काम की चीज़ें बहुत कम होती है, है ना, तो कंफ्यूज नहीं होना है। ऐसा क्वेश्चन भले लंबा रहता है, आंसर सिंपल रहता है ऐसे क्वेश्चंस का, ठीक है। हाँ, इसको और बता दूं, फर्नेस कूलिंग मतलब क्या हुआ, एनलिंग हुआ। नॉर्मलाइजिंग मतलब क्या होता है, एयर कूलिंग। एयर कूलिंग को हम क्या बोलते हैं, नॉर्मलाइजिंग। टेम्परिंग कब बोलेंगे? अब टेम्परिंग एक सिंगल हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस नहीं है, वो हार्डनिंग के साथ ही होता है। क्वांचिंग के बात करते हैं ना, टेम्परिंग, केवल टेम्परिंग ऐसा कुछ कोई हीट ट्रीटमेंट नहीं है, ठीक है। तो हार्डनिंग होता है, हार्डनिंग में क्या करते हैं, हीटिंग और क्वांचिंग करते हैं।
है ना, या तो ऑयल कॉन्चिंग करेंगे या फिर वाटर कॉन्चिंग करेंगे या ब्राइन सॉल्यूशन में कॉन्चिंग करेंगे। उसके बाद उसमें जो ब्रिटलनेस आती है उसको दूर करने के लिए, टफनेस को वापस लाने के लिए हम क्या करते हैं, वापस उसको हीट करते हैं थोड़ा सा, उसको बोलते हैं टेम्परिंग। टेम्परिंग से ब्रिटलनेस कम होता है, टफनेस और डक्टिलिटी इंप्रूव होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Eutectoid steel is a steel containing carbon. बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बहुत ही आसान है ना। यही सब क्वेश्चंस होते हैं, इतने आसान क्वेश्चन जो कट ऑफ को बढ़ा देते हैं, ठीक है। और हड़बड़ी मत करना कभी भी, हड़बड़ी करोगे ना जल्दबाजी में तो आसान से क्वेश्चन भी कई बार गलत हो जाता है, जो हमको पता रहता है, लेकिन हड़बड़ी में हमने जैसे सोचा कि ये होगा आंसर इक्वल टू पॉइंट एट परसेंट, लेकिन टिक करते समय या जल्दबाजी में किसी और को टिक कर दिए, क्योंकि हमको जल्दबाजी रहता है, तो एकदम जल्दबाजी भी नहीं करना है, ठीक है। थोड़ा सा एक सेकेंड एक्स्ट्रा ले लो, लेकिन सही में टिक करो, है ना। तो आसान क्वेश्चन कई बार हड़बड़ी में गलत होता है, तो उसके कम से कम चांस रखो आप, ठीक है। अगर हड़बड़ी में क्वेश्चन गलत नहीं हो रहा मतलब अच्छा है, है ना, आपके सिलेक्शन के चांसेस बढ़ते हैं इससे। तो यूटेक्टॉइड स्टील किसको बोलते हैं भाई, पॉइंट एट परसेंट कार्बन को। अगर इससे कम होता है तो क्या बोलते हैं उसको, हाइपो यूटेक्टॉइड। इससे ज़्यादा होता है तो हाइपर यूटेक्टॉइड, ठीक है। हाइपर का मतलब क्या होता है, बोलते हैं ना हाइपर हो गया तो हाइपर मतलब ज़्यादा, तो पॉइंट एट से ज़्यादा, हाइपो मतलब इससे कम। चलिए नेक्स्ट देखो, the teeth of spur gear hardened by. तो जो गियर है, गियर का जो स्पुर होता है, स्पर या स्पुर जो भी है इसका, है ना, ये जो होता है ना, ये वाले पोर्शन को बोला जाता है स्पुर जो है या स्पर। किससे हार्डनिंग होता है इसका, हार्डनिंग, इसको हार्ड कैसे किया जाता है, कोल्ड वर्किंग से, क्वांचिंग से, डिस्पर्जन हार्डनिंग से, इंडक्शन हार्डनिंग से, या नन ऑफ the above. तो आंसर होगा इंडक्शन हार्डनिंग। किससे किया जाता है, इंडक्शन हार्डनिंग से। जनरली जो गियर होता है ना, उसका हम लोग करते हैं सरफेस हार्डनिंग, ठीक है। तो सरफेस हार्डनिंग में केवल आपको पता है कि सरफेस को बस हार्ड किया जाता है, इसका जो कोर होता है अंदर का पार्ट उसको नहीं किया जाता है। क्यों ऐसा नहीं किया जाता है, क्या रीज़न है इसके पीछे? क्योंकि देखो जब हम क्वांचिंग करते हैं, किसी भी चीज़ क्वांचिंग या हार्डनिंग करते हैं, तो उससे क्या होता है कि पूरा का पूरा पार्ट तो हार्ड हो जाता है, बट उससे ब्रिटलनेस होता है, ठीक है। मटेरियल ब्रिटल हो जाता है, टफनेस कम हो जाती है, ठीक है। तो जब हम उसको यूज़ करते हैं तो हार्डनेस तो मिल गया, बट टफनेस नहीं मिला ना अपने को, ब्रिटल हो गया वो, तो उसके फ्रैक्चर के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसकी वजह से इसका क्या सोल्यूशन निकाला गया कि हमको सरफेस तो केवल, हार्डनेस तो हमको केवल सरफेस में चाहिए, क्योंकि जब दो पार्ट मूव करेगा तो जो फ्रिक्शन होगा वो तो सरफेस में होगा, तो सरफेस में हार्डनेस चाहिए ना। तो ये कॉन्सेप्ट आया कि सरफेस को हार्ड किया जाए और उसका जो कोर है उसको हार्ड ना किया जाए, उसका टफनेस बना के रखा जाए। वो इसीलिए क्या किया जाता है, सरफेस हार्डनिंग किया जाता है। तो इंडक्शन हार्डनिंग क्या है, सरफेस हार्डनिंग है। अब ऐसे क्वेश्चन को इसी तरीके से सॉल्व किया जाता है। यहाँ पे आपके पास देखो बाकी ऑप्शन भी है, मान के चलो आपको नहीं भी आता हो, फॉर एग्जाम्पल के लिए आपको नहीं भी आता हो इसका आंसर, लेकिन आप थोड़ा सा दिमाग लगा के देखो, कोल्ड वर्किंग से तो कोई हार्डनिंग हम करते नहीं हैं, ठीक है, कोल्ड वर्किंग हार्डनिंग मेथड है भी नहीं, क्वांचिंग है एक तरह से, तो क्वांचिंग में भी हम पूरे को हार्ड नहीं करते हैं, केवल सरफेस को हार्ड करते हैं। अगर आप थोड़ा बहुत नॉलेज रखो तो गियर का सरफेस हार्डनिंग किया जाता है। इस ऑप्शन में सरफेस हार्डनिंग का केवल एक ही टाइप है, इंडक्शन, इंडक्शन हार्डनिंग, तो यही आपका आंसर होगा, ठीक है। तो ऐसा सा आपको कॉन्सेप्ट रिलेट करना है, इधर उधर से आप अपना आंसर खोजना है, है ना, तो ये सब करना भी ज़रूरी है। चलिए देखो next question, cementite is a, इतना आसान आसान क्वेश्चन आ रहा है यार। सीमेंटाइट क्या है? आयरन कार्बाइड है, mixture of ferrite and iron carbide है, mixture of pearlite and iron carbide है, हाइपोयूटेक्टॉइड परलाइट है, या नन ऑफ the above. तो इसका आंसर क्या होगा? आयरन कार्बाइड होगा, ठीक है। तो यही सब बहुत आसान से है। अब इसमें हड़बड़ी नहीं करना है। सीमेंटाइट की जगह मान के चलो हमने पारलाइट समझ लिया तो हमारा आंसर ये वाला हो जाता है, mixture of ferrite and iron carbide, तो आंसर गलत हो जाता है, ठीक है। तो ये आसान हो गया। चलो नेक्स्ट देखो, tree like structure formed in crystal growth is known as. तो जब सॉलिडिफिकेशन होता है तो कई बार ट्री लाइक प्रोजेक्शन बन जाते हैं। ट्री लाइक मतलब पेड़ के जैसा इस टाइप का स्ट्रक्चर बन जाता है। इसको क्या बोलते हैं? बैनाइट बोलते हैं, डेंड्राइट, डेंड्रिटिक स्ट्रक्चर बोलते हैं, एचसीपी बोलते हैं, लूडर बैंड बोलते हैं, या कुछ नहीं बोलते हैं। क्या होगा इसका answer? Tree like structure, answer होगा डेंड्राइट्स। डेंड्रिटिक का मतलब ही होता है ट्री लाइक स्ट्रक्चर, पेड़ के जैसा नुकीला हिस्सा, जो ये नुकीला पार्ट हो ना, ये डेंड्राइट्स को रिप्रेजेंट करता है। और ये जो डेंड्रिटिक स्ट्रक्चर जो होता है ना, वो बहुत ख़राब होता है मेटल की क्वालिटी के लिए, क्योंकि ये ब्रिटलनेस को बढ़ाता है, ठीक है, ब्रिटल हो जाता है मटेरियल डेंड्रिटिक स्ट्रक्चर से। इसलिए क्या होता है ना, जितने भी कास्ट मटेरियल होते हैं जिसको डायरेक्टली कास्टिंग से बनाते हैं, उसकी प्रॉपर्टी ना उतनी अच्छी नहीं होती जितनी हम उसी प्रोडक्ट को रोलिंग से बनाए हैं। उसी प्रोडक्ट को अगर आप फोर्जिंग से बनाते हो या रोलिंग से बनाते हो और उसी को कास्टिंग से बनाते हो, तो मैकेनिकल प्रॉपर्टी रोलिंग और फोर्जिंग से बनाई हुई मेटल की ज़्यादा होगी एज कंपेयर टू कास्टिंग, क्योंकि कास्टिंग से क्या होता है, डेंड्रिटिक स्ट्रक्चर होता है, और जब उसी को रोलिंग फोर्जिंग करते हैं तो क्या होता है, वो डेंड्रिटिक स्ट्रक्चर टूटता है, ठीक है, होमोजेनाइज हो जाता है हॉट रोलिंग या हॉट फोर्जिंग में, और डेंड्रिटिक स्ट्रक्चर खत्म हो जाता है। इसीलिए रोलिंग फोर्जिंग से जो मेटल बनता है वो ज़्यादा अच्छा स्ट्रेंथ होता है, ज़्यादा अच्छा टफनेस होता है as compare to cast metal, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए। नेक्स्ट है the empirical rule to predict the existence of solid solubility is known as, मतलब वो कौन सा रूल है जिससे हम सॉलिड सॉल्युबिलिटी को प्रिडिक्ट करते हैं। कल ही लाइव क्लास में मैं बताया था और उसका वीडियो भी डाला हूँ ना लाइव क्लास का, है ना, गिव फेज रूल का, हाँ नहीं फेज रूल नहीं यार, ह्यूम ह्यूम रोथरी रूल का, ह्यूम रोथरी रूल का कल के लाइव क्लास में बताया भी था। इसी को पूछने का तरीका देखो थोड़ा सा अलग है पूछने का तरीका। The empirical rule to predict the existence of solid solubility, ठीक है, थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि हाई फाई क्वेश्चन है, लेकिन ऐसा कुछ है भी नहीं, हाई फाई क्वेश्चन नहीं है। बस यही पूछ रहा है कि सॉलिड सोल्युबिलिटी को बताने वाला रूल कौन सा है। लीवर रूल है, ह्यूम ह्यूंड रूल है, हेनरी रूल है, ह्यूम रोथरी रूल है, या कोई नहीं है इनमें से, ठीक है। तो आंसर क्या होगा, ह्यूम रोथरी रूल, जो कि सॉलिड सोल्युबिलिटी के बारे में प्रिडिक्ट करता है, ठीक है। लीवर रूल नहीं है, कई लोग लीवर रूल भी मार देंगे आंसर। लीवर रूल ये सब नहीं बताता, लीवर लीवर रूल क्या बताता है, ये फेजेस का अमाउंट बताता है, ठीक है, कि इस प्रेशर टेम्परेचर में या इस कॉम्पोजिशन या टेम्परेचर में कितना परसेंट कौन सा फेज होगा, ठीक है, कितना परसेंट फेज का डिस्ट्रीब्यूशन है, वो सब बताता है। चलिए नेक्स्ट देखो, number of component C, phase P, degree of freedom F and related by Gibbs phase rule as. सीधा पूछा है गिब्स फेज रूल को बताओ करके, ठीक है, और उन सब का मीनिंग बता दिया, पी क्या है, एफ क्या है, सी क्या है, ठीक है। तो क्या होगा भाई गिब्स फेज रूल, आसान है कि नहीं आप लोग ये क्वेश्चन, ठीक है। देखो क्या होगा, तो भाई ये वाला आंसर होगा P plus F minus C is equal to two, ये होता है गिब्स फेज रूल। यहाँ पे पी क्या है, पी क्या है देखो दिया हुआ है, फेजेस है, फेज है, सी आपका नंबर ऑफ कंपोनेंट है, ठीक है, एफ क्या है, डिग्री ऑफ फ्रीडम है, ठीक है। तो ये होगा आंसर आपका, ठीक है। इसको मैं याद रखने का तरीका मैं कैसे करता हूँ, पी एफ को बस याद कर लेता हूँ, पी एफ तो पी एफ एक तरफ होता है, पी प्लस एफ, और सी प्लस टू दूसरी तरफ होता है, ठीक है। अब इसको इधर कर दिया सी को तो ये बन गया, ठीक है। तो ये गिब्स फेज रूल है, ठीक है। ये गिब्स फेज रूल आपका फेज डायग्राम में बहुत इंपॉर्टेंस रखता है, क्योंकि ये क्या बताता है, ये डिग्री ऑफ फ्रीडम को बताता है, ठीक है। डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होता है, एक तरह से वेरिएबल होता है, जो प्रेशर टेम्परेचर कॉम्पोजिशन जो होता है ना, ये वेरिएबल्स है। ये ये चीज़ को बताता है फेज रूल की मतलब डिग्री ऑफ फ्रीडम मतलब कितने वेरिएबल्स को आप चेंज कर सकते हो विदाउट डिस्टर्बिंग द इक्विलिब्रियम, ठीक है, विदाउट डिस्टर्बिंग द इक्विलिब्रियम कितने वेरिएबल्स को आप चेंज कर सकते हो, वो आपका होता है डिग्री ऑफ फ्रीडम, ठीक है। तो इसको मैं कल के लाइव क्लास में बहुत अच्छे से पढ़ाने वाला हूँ, इसको अभी मैं पढ़ाने जाऊँगा तो बहुत टाइम लग जाएगा, तो कम से कम आप इसको याद रखो, गिब्स फेज रूल को याद रखो आप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। In Bayer's process powdered bauxite is digested in a steam jacketed autoclave at 150 degree Celsius for 24 hour in. Question समझ पा रहे हो? ये बोल रहा है कि जो बेयर प्रोसेस से जो हमको बॉक्साइट मिलता है, है ना, उसको हम किसके अंदर डाइजेस्ट करते हैं, किसके अंदर उसका लीचिंग करते हैं, ठीक है, एनओएच के अंदर, है ना, सोडियम हाइड्रोक्साइड के अंदर, अमोनियम क्लोराइड के अंदर, H two S O four, H C L या none of the above. Bayer's process आप लोग पढ़े हो, बेयर्स प्रोसेस एल्यूमिनियम एक्सट्रैक्शन का, ठीक है, मैंने वीडियो ऑलरेडी इसको बनाया था। तो आंसर होगा यहाँ पे एनओएच, ठीक है। सोडियम हाइड्रोक्साइड के अंदर हम लोग बॉक्साइट को डिजोल्व करते हैं, तो इसे जितना एलुमिना होता है वो डिजोल्व हो जाता है और gangue material as a red mud नीचे बैठ जाता है, ठीक है। फिर बाद में हम इसको अलग कर लेते हैं, जो लीच लिकर होता है उससे हम लोग बॉक्साइट को अलग कर लेते हैं, ठीक है। तो आंसर आपका होगा एनओएच, ठीक है, इसके अंदर हम इसका लीचिंग करते हैं बेयर प्रोसेस में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। In which of the following process the chemical combination between the metal slag and other elements is not broken up? इनमें से किस प्रोसेस में आपका मेटल स्लैग और एलिमेंट अलग-अलग नहीं होता है, ठीक है, या कोई केमिकली, केमिकली मतलब कुछ प्रोसेस नहीं होता, ये पूछ रहा है। मिनरल ड्रेसिंग में इलेक्ट्रोमेटलर्जी, पायरोमेटलर्जी, हाइड्रोमेटलर्जी या नन ऑफ द अबव। तो बताओ किसमें केमिकली दोनों अलग नहीं होते हैं, स्लैग मेटल या गैंग या मेटल, केमिकली ज़्यादा कुछ नहीं होता है, फिजिकली ज़्यादा होता है, फिजिकली एक्सचेंज होता है। आंसर क्या होगा? Mineral dressing. मिनरल ड्रेसिंग में ज़्यादातर जो प्रोसेस है वो क्या है, फिजिकली होता है। फिजिकल रूप से हम गैंग और कॉन्सेंट्रेट को अलग करते हैं, कोई केमिकल रिएक्शन वगैरह नहीं होता है। बाकी इन सब में तो पूरा केमिकल रिएक्शन होता है, तब जाके मेटल का एक्सट्रैक्शन होता है। तो आपका क्या होगा, मिनरल ड्रेसिंग आंसर होगा, ठीक है। आप लोग देख रहे होगे ना टफनेस और इजी लेवल वाला, कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो ऐसा लगता है कि कोई भी बना देगा।
बड़ा आसान लगता है, कुछ क्वेश्चन ऐसा लगता है जैसे मतलब बहुत टफ है। तो देखो जो आसान क्वेश्चन होता है ना उसको हर कोई बना देता है, हर कोई जो पढ़ के नहीं भी गया है ना वो बना देता है। लेकिन बात फिर कहाँ पे आती है, जो थोड़ा सा टफ क्वेश्चन होता है ना वो डिसाइड करता है कि किसका सिलेक्शन होगा किसका नहीं होगा, है ना। इस तरह से डिज़ाइन किया जा रहा है, मतलब किया किया जाता है कि टफ क्वेश्चन भी हो और इजी क्वेश्चन भी हो, ठीक है, ताकि जो तैयारी नहीं की है उनको ये ना लगे कि हमको कुछ नहीं आता है, उनको भी लगे कि कुछ आता है, तो इसलिए आसान क्वेश्चन दिया जाता है, ठीक है। देखो बहुत ज़्यादा आसान आ जाता है ना तो वो भी अच्छी बात नहीं है, थोड़ा सा टफ भी होना चाहिए, ठीक है। थोड़ा सा टफ होता है ना तो फिर मतलब क्या हो जाता है, वहाँ पे अलग हो जाते हैं लोग, जो अच्छे पढ़ने वाले हैं जो कम पढ़ने वाले हैं वो पूरा सेपरेट हो जाते हैं। अगर आसान दे देते हैं एकदम तो फिर सबके सब बना देते हैं। चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Copper, lead and zinc ore mostly occur in the form of. Copper, lead और जिंक का और किस फॉर्म में ज़्यादातर मिलता है बताओ जल्दी। ऑक्साइड के फॉर्म में, सल्फाइड के फॉर्म में, कार्बोनेट के फॉर्म में, सिलिकेट के फॉर्म में, या इनमें से कोई नहीं है। बताइए। कॉपर का और, देखो कॉपर का और या किसी भी मेटल का और सब फॉर्म में मिलता है। ऑक्साइड के फॉर्म में भी मिलता है, सल्फाइड के फॉर्म में भी मिलता है, कार्बोनेट के फॉर्म में भी मिलता है, बट ज़्यादातर किस फॉर्म में मिलता है इसकी बात किया जाता है, या किस ओर से मेटल का एक्सट्रैक्शन ज़्यादा होता है। जैसे आयरन का कितने सारे ओर मिलते हैं, कार्बोनेट ओर है, सल्फाइड ओर है, ऑक्साइड ओर है, हाइड्रो हाइड्रो ऑक्साइड ओर भी है, लेकिन यूज़ किस चीज़ का होता है? यूज़ तो हेमेटाइट का ही होता है ना, बाकी का तो उतना होता नहीं है। तो मोस्टली किस फॉर्म में पाया जाता है, तो आंसर लिखोगे ऑक्साइड। हालांकि सल्फाइड के फॉर्म में भी पाया जाता है लेकिन उसका कोई उपयोग नहीं है, ठीक है। तो इन सब मेटल का ना और ज़्यादातर सल्फाइड के फॉर्म में मिलता है। जैसे आप लोगों ने सुना होगा कॉपर का और चाल्कोपायराइट बहुत फेमस और है, चाल्कोपायराइट C U F E S two, जिस जिससे सबसे ज़्यादा मेटल का प्रोडक्शन होता है। लेड का और का क्या नाम है? पी बी एस, तो क्या बोलते हैं? गैलेना। जिंक का और का नाम क्या है? जिंक सल्फाइड, इसको बोलते हैं स्फेलेराइट, ठीक है। तो जितने भी आप देख रहे हो वो क्या है? सल्फाइड और है, ठीक है। चलिए चलो देखते हैं next question. Aluminium is produced by.
एल्युमिनियम को कैसे प्रोड्यूस करते हो बताओ। अच्छा चलो एक आंसर आप लोग दो, एल्युमिनियम का प्रोडक्शन हाइड्रोमेटलर्जी से होता है कि पायरोमेटलर्जी से होता है कि इलेक्ट्रोमेटलर्जी से होता है, बताओ। अगर उसका आंसर दे दिए तो यहाँ पे आपको आंसर मिल जाएगा, इतना सब कुछ जानने की भी जरूरत नहीं है, यहाँ पे हाई फाई क्या क्या चीज़ें लिखी हुई है। चलो ऑप्शन देखो, smelting its ore in reverberatory furnace, reverberatory furnace में होता है क्या एल्यूमिनियम का प्रोडक्शन? या सेकंड ऑप्शन बोल रहा है कि electrolysis of solution of aluminium in fused cryolite, electrolysis से होता है, इलेक्ट्रोमेटलर्जी से होता है क्या, ये पूछ रहा है। थर्मल डिकम्पोजिशन ऑफ बॉक्साइट, क्या थर्मल डिकम्पोजिशन से होता है बॉक्साइट के, क्या बॉक्साइट को गर्म कर देते हो आप एल टू ओ थ्री से तो ये टूट जाता है क्या एल्यूमिनियम और ऑक्सीजन में, होता है क्या ऐसा? नहीं होता भाई ऐसा तो, है ना। थर्मल डिकम्पोजिशन से हो जाता तो एकदम सस्ता हो जाता है एल्यूमिनियम, तो गर्म करो और एल्यूमिनियम निकालो। अब क्या है हाइड्रोलिसिस ऑफ इट्स ओर, क्या होगा ऑप्शन में सही, यही होगा बी वाला। अगर आपको ये पता होगा कि एल्यूमिनियम का एक्सट्रैक्शन इलेक्ट्रोमेटलर्जी से होता है, इतना भी अगर आपको याद है तो आप सीधे सीधे इस आंसर को मारोगे सीधा कि यहीं पर टर्म में लिखा है इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ सॉल्यूशन, ठीक है। इस क्रायोलाइट में हम एल्यूमिनियम जो एल्यूमिना है उसको डिजोल्व करके इलेक्ट्रोलिसिस करते हैं, ठीक है, तब जाके हमको एल्यूमिनियम मिलता है, है ना। चलो अब दो क्वेश्चन और करते हैं बस, फिर घर, घर चलते हैं। फिर देखो, shutter index of blast furnace coke is measure of its, जो ब्लास्ट फर्नेस का जो हम शटर टेस्ट करते हैं उसे हम क्या पता करते हैं, स्ट्रेंथ, हार्डनेस दोनों पता करते हैं कि दोनों नहीं पता करते हैं कि नन ऑफ the above. तो देखो शटर इंडेक्स कैसे निकालते हैं, शटर इंडेक्स निकालने के लिए क्या होता है ना, एक बड़ा सा एक शटर होता है, ऐसा डब्बा होता है, उसके अंदर कोक को डाल देते हैं, एक फिक्स साइज वाले कोक को डाल देते हैं, ठीक है। इसलिए अलग से मैंने वीडियो भी बनाया है। तो हम लोग एक फिक्स साइज वाले कोक को डाल देते हैं, फिर एक सर्टेन हाइट से इसको ऐसे शटर को ओपन कर देते हैं, छोड़ देते हैं, तो कोक एक सर्टेन हाइट से नीचे गिरता है, फिर उसको उठाते हैं, फिर वही काम पाँच छः बार करते हैं या कुछ नंबर ऑफ टाइम्स करते हैं। फिर उसके बाद ना उसका स्क्रीन टेस्ट किया जाता है, उसमें देखा जाता है कि उसमें साइज़ में डिफरेंस कितना आया, ठीक है। स्क्रीनिंग करते हैं तो जितना ज़्यादा वो टूट जाता है कोक, उसका स्ट्रेंथ उतना ही कम माना जाता है, ठीक है। अगर नहीं टूटता मतलब स्ट्रेंथ अच्छा माना जाता है। तो देखो आंसर इसका होगा स्ट्रेंथ ए। शटर टेस्ट से हम लोग स्ट्रेंथ टेस्ट करते हैं कोक का, ठीक है। अब कोक में स्ट्रेंथ क्यों चाहिए होता है?
अब आप सबको पता है कि जो ब्लास्ट फर्नेस में जो लोड को बियर कौन करता है, इतना बर्डन का लोड कौन बियर करता है, कोक ही करता है ना। लोअर पार्ट में बोश लेवल पे एकमात्र कोक ही ऐसा होता है जो सॉलिड फॉर्म में होता है, तो वो पूरे फर्नेस का बर्डन को सहन करके रखता है। अगर उसी का स्ट्रेंथ नहीं हुआ तो क्या होगा, पूरा का पूरा ब्लास्ट फर्नेस नीचे गिर जाएगा, हर्थ में आ जाएगा, ठीक है। तो ब्लास्ट फर्नेस चलेगा नहीं, तो स्ट्रेंथ बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है कोक में, तो वो शटर टेस्ट के थ्रू हम निकालते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन देखो आज का, rate of burning of coke which control the rate of production from the blast furnace is directly proportional to the, तो रेट ऑफ बर्निंग जो होता है कोक का कि कितने रेट से वो जलेगा, वो किस पे डिपेंड करता है, किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, reduction of coke rate by two percent, ठीक है। अगर आप कोक रेट को रिड्यूस करोगे, ठीक है, मतलब रेट ऑफ बर्निंग, अगर बर्निंग ज़्यादा होगा तो क्या कोक रेट कम होगा दो परसेंट से। दूसरा बोल रहा है कि temperature and pressure of the blast, temperature और प्रेशर ऑफ द ब्लास्ट के प्रोपोर्शनल होता है क्या, होता ही है, क्योंकि बर्निंग अगर ज़्यादा होगा तो टेम्परेचर भी ज़्यादा बढ़ेगा। और increase the blast furnace productivity, हाँ ये भी सही है, जितना ज़्यादा बर्निंग होगा प्रोडक्टिविटी भी उतनी बढ़ेगी, ठीक है। तो मुझे लगता है तीनों ही सही हैं, तीनों ऑप्शन, तीनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो आंसर क्या होगा, A B C, all A B C, ठीक है। तो चलिए, आपको कैसा लगा वीडियो आप कमेंट सेक्शन में बताना। चलिए तो इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं, bye bye, thank you so much.